In this module we will discuss seasonal variations. अगर हम सोशल इंसेक्ट्स की बात करें तो सोशल इंसेक्ट्स के अंदर बहुत सारे कास्ट मौजूद होते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम हनी बी की बात करें तो एक हनी बी की जो कॉलोनी है उसके अंदर डिफरेंट किस्म के ऑर्गेनिजम्स मौजूद होते हैं। एक हनी बी की कॉलोनी के अंदर ड्रोन्स मौजूद होते हैं, उसकी कॉलोनी के अंदर वर्कर्स या सोल्जर्स मौजूद होते हैं। इसी तरीके से हनी बी की कॉलोनी के अंदर क्वींस मौजूद होती हैं। अब हम ये डिस्कस करते हैं कि एक कॉलोनी के अंदर जो मुख्तलिफ़ किस्म के ऑर्गेनिजम्स हैं उनका रोल क्या है। सबसे पहले हम ड्रोन्स की बात करते हैं तो ड्रोन्स बेसिकली मेल एनिमल्स हैं और इनका काम फर्टिलाइजेशन है और एक जो हाइव है उसके अंदर 100 से 500 जो मेल या ड्रोन्स मौजूद हो सकते हैं। और ये जो मेल्स होते हैं बेसिकली ये प्रोडक्ट ऑफ अनफर्टिलाइज्ड एग्स हैं, यानी ऐसे एग जो फर्टिलाइज नहीं हो पाते उसके नतीजे में ये ड्रोन्स बनते हैं, ये मेल्स होते हैं और इनका काम सिर्फ रिप्रोडक्शन है। इसी तरीके से कॉलोनी के अंदर जो क्वीन होती है ये बेसिकली फीमेल है और ये फर्टिलाइज एग्स से बनती है और एक जो क्वीन है ये बाकी फीमेल्स की तरह ये आम फूड के ऊपर फीड नहीं करती, बल्कि ये ख़ास किस्म की फीड जिसको रॉयल जेली कहते हैं उसके ऊपर फीड करती है और सिर्फ क्वीन एग प्रोड्यूस कर सकती है, बाकी जो फीमेल्स होती हैं वो वर्कर्स कहलाती हैं। ये जो वर्कर्स हैं इनका काम रिप्रोडक्शन नहीं है। बेसिकली जो वर्कर्स हैं ये फीमेल हैं, अगर ये चाहें तो ये भी रिप्रोड्यूस कर सकती हैं, लेकिन ये ऐसा नहीं करती। एक कॉलोनी के अंदर सिर्फ एक क्वीन मौजूद होती है जो ये फरीज़ा सर अंजाम देती है, क्योंकि अगर एक कॉलोनी के अंदर ज़्यादा क्वींस मौजूद होंगी तो उनको रॉयल जेली के ऊपर फीड करना पड़ेगा और उससे जो एग्स की जो प्रोडक्शन है उसकी क्वालिटी अफेक्ट हो सकती है। तो बेसिकली जो वर्कर्स होते हैं, वर्कर्स का काम ये होता है कि कॉलोनी की हिफाजत करना, उसको प्रोटेक्ट करना। इसके अलावा जो है जो क्वीन है उसको रॉयल जेली के ऊपर फीड करवाना। इसी तरीके से जो यंग वंस हैं उसकी लुक आफ्टर करना। इसी तरीके से ये अगर एक कॉलोनी के ऊपर कोई अटैक होता है तो उस अटैक से कॉलोनी को बचाना। तो बेसिकली जो वर्कर्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट जो प्राइस हैं वो सर अंजाम दे रहे होते हैं। तो अगर ये वर्कर्स मौजूद ना हो तो जो कॉलोनी का जो सर्वाइवल है वो ख़तरे में पड़ जाता है। और एक जो कॉलोनी है उसके अंदर वर्कर्स की तादाद वेरी कर सकती है। इनकी तादाद टेन थाउजेंड से फिफ्टी थाउजेंड तक हो सकती है या इससे भी ज़्यादा हो सकती है। जो वर्कर्स हैं, क्योंकि ये फीमेल्स हैं, हमने ये कहा कि अगर ये चाहें तो ये भी रिप्रोडक्शन कर सकती हैं, लेकिन अगर एक कॉलोनी के अंदर ज़्यादा जो फीमेल है वो रिप्रोड्यूस करेंगी तो उससे एग्स की जो क्वालिटी है वो अफेक्ट होगी और उससे जो ऑफस्प्रिंग पैदा होंगे वो भी वीक हो सकते हैं। तो इससे बचने के लिए ये जो वर्कर्स हैं ये कुर्बानी देती हैं। बेसिकली ये एक फिनोमेना जिसको अल्ट्रुइज्म कहते हैं वो सर अंजाम दे रही होती हैं। तो ये खुद जो है सेक्रीफाइस करके एक फीमेल को अलाउ करती हैं कि वो जनरेशन को आगे कंटिन्यू करें। लेकिन जो है इसके साथ साथ जो है क्योंकि ये जो वर्कर्स हैं ये क्वीन के क्लोज रिलेटिव होती हैं, इस वजह से बहुत सारे जीन्स ये उनके साथ शेयर कर रही होती हैं। तो जब क्वीन रिप्रोड्यूस करती है उसका जो जेनेटिक मेकअप है नेक्स्ट जनरेशन के अंदर ट्रांसफ़र होता है, तो ऑटोमेटिकली ये जो वर्कर्स हैं इसका जो जेनेटिक मेकअप है वो भी आगे ट्रांसफ़र होता रहता है।